राम राम जी आप सुब को आपका अपने चैनल पर स्वागत हैं आज हम आपको ये जाकेट का डिजान बना के दिखाऊंगी ये देखो ये जो डिजान डाल रख्था इसमें वो बना के दिखाऊंगी मापको बोडर बना के जो पहले सलाई में शुरू किया था पहले सलाई से बना के दिखा रहे हूँ एक डिजान ये 6 पंदे का है पहले हम एक फंद ये डिजान से अलगो गया हमारा दो फंदे उल्टे पिछे दगा करके दो फंदे सिद्दे पहली सलाई है ये सिद्दी सलाई है फिर अपनी तरफ दागा करके दो फंदे उल्टे अब ये चा फंदे काड़ जाने ये चा फंदे मागे बनाएंगे दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीद्दे, दो फंदे उल्टे फिर आगे दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीद्दे, फिर दो फंदे उल्टे अब ये दो डिजान होगे यहां तक आगे अब तीसरा डिजान दो फंदे उल्टे पिछे दगा करके दो फंदे सिद्दे फिर दो फंदे उल्टे अब यह तेन डिजान होगे यहां तक आगए फिर चो थर्ड जान फिर शुरू करेंगे दो फंदे उल्टे दो फंदे सिद्धे अब यहां जो दो फंदे सिद्धे हैं या दो फंदे उल्टे, च्यार फंदे सिद्धे, फिर दो सिद्धे, फिर च्यार उल्टे, दो सिद्धे, च्यार उल्टे बीच में सारी जगा च्यार च्यार फंदे उल्टे आगे अब आगे फिर दो फंदे उल्टे कोने वाला भी उल्टा बनातेंगे दुन्नों कोणी पे एक एक फंदा सिलाई के लिए रख्या है अब आगी दूसरी सलाई उल्टी सलाई अब दूसरी सलाई में हमें सारे फंदे उल्टे बना देंगे आसे अगर आपको मेरा डिजानी ये पसंद आए और बताने का त्रीक का पसंद आए तो पलीज वीडियो को लाइक करना, सेयर करना, कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आप देखी रहे हो तो सब्सक्राइब करने का भी कुछ लगता नहीं जैसे सब्सक्राइब लिख्या मिलेगा लालक्सरों में उसको दबा देना जो मा अगरे वीडियो डालोंगी, आपको पता चलेगा मैंने कौन सी वीडियो डाली है नोटिफिकेशन आएगा आपके फोन के उपर सब्सक्राइब के पास बैल दिखाई देगी, उसको दबा देना और फिर तीन बैल आएँगी, उपर वाली को आल लिख्या जिस पे वो दबाना अब ये दो सलाई उतार दिया, अब आगी तीसरी सलाई, सिद्धी सलाई ये कोने वाला उल्टा बना लिया, फिर आगे दो फंदे उल्टे हुन में से एक फंदा उल्टा बना लिया अब एक उल्टा और ये जो दो सिद्धे हैं, इन में से सिद्धा फंदा और एक उल्टा फंदा पिछे दा गा करके दो का एक करतेंगे अब एक फंदा गटा देंगे यहां, एक सिद्धा और एक उल्टा दो का एक फिर अपनी तरफ दगा करके अब ये फंदा गटा दिया जो यहां आम एक दो दो बार लपेट्टे लगा दिये दो फंदे बड़ा दिये यहां फिर ये फंदा ऐसे पल्ट के ये सी दा फंदा हाग च्यार फंदे उल्टे हैं जो उन में से पहला फंदा जो उल्टा फंदा पिछे की साइड दो का एक करतेंगे एक फंदा यहां गटा दिया एक फंदा यहां गटा दिया बीच में दो फंदे बढ़ा दिया हमने दो लपेटे लगा दिये एक जाली बनाते हैं उस टामी तो एक लगाते हैं अब दो लगाई हैं दो फंदे बढ़ गए यहां फिर अगे दो फंदे उल्टे अब जो ये चार फंदे थे बीच में एक फंदा इस्तर पटा दिया अब एक फंदा ये उल्टा फंदा ये सिद्धा फंदा है पिछे दा गा करके सिद्धे फंदे के साथ है दो का एक करतेंगे फिर दो फंदे बढ़ाएंगे यहां एक एक बा दिए फिर आपगे दो फंदे उल्टे दो फंदे बच गे बियाँ जाल एक बनाई है फंदे आम ने दो बडा दिए तो देखो जाली एक दिखाई देरी है दो फंदे के एक उल्टा हो एक-ची दादो का एक फिर एक दो फिर एक शिद चैन देखने में अच्छी दिखाई देगी अगर हम सिद्ध को भी बना सकते हैं यूँ का यूँ को भी फिर ये इस तरह पल्ट देंगे थोड़ी ये चैन अच्छी लगेगी देखने में फिर एक दो दो फंदे उल्टे एक उल्टा और एक सिद्धा दो का एक एक दो ऐसे भी बना सकते हैं फिर ये अगर पल्ट के बना लेंगे थोड़ा अच्छा लगेगा ये चैन बनेगी जो ये अच्छी देखने में भी अच्छी लगेगी और बनाने में भी ठीक लग रही है अब आगी चोथी सड़ाई उल्टी सड़ाई अब सारे फंदे हम ऐसे उल्टे बनातेंगे फ़ले ये एक बना दिया अब ये वाला यांसे बनाएंगे दो फंदे बना दिये यां सारे फंदे ऐसे उल्टे बनातेंगे फ़ले ये वाली जाली इस्तरा बनाली फिर ये वाली जाली दो फंदे बढ़ रहे हैं यां ये वाली अम्में इस्तरा बना लेंगे अब यह जाड़े इस तरह बना ली अराम से छोड़ दिया फिर यह कुर है जो इसको इस तरह बना लिया एक को पीछे की साइड से बना दिया एक को अग्ये की साइड से आप यहार होगी अब आगी 5 भी साइड सीधी सहलाई अब 5 भी शलाई में फिर हम एक फंडा य सीध वना उल्टा पीछे दागा करके यह उल्टा फंडा यह सीधा फंडा एसे दो का एक ये फंदा गटा दिया जो हमने ये फंदा में अगर आप ऐसे जाली बनाना चाओ ऐसे बना लो अब आगे ये दोनों फंदे हैं ऐसे सिद्धे बना देंगे एक दो फिर अपनी तरफ दागा करके ये जाली ऐसे बनाना चाओ ऐसे बना लो यूँ करके अगर यू लपेट के बनाना चाहू लपेट के बना लो जाली बनानी है एक यह गटा दिया अब दो फंदे बढा दिया पीच में एक दो का एक फिर जाली बना के एक दो दो फंदे सिद्धे फिर जाली बना के फिर एक दो का एक अब दो फंदे गटा आए हैं दो यह बढा द ऐसे भी बड़ा सकते हैं यूँ अगर लपेट के बड़ा हो लपेट के बड़ा लो ऐसे दो तरीके से जाड़ी बनाना बता दी आपको जो नशी अच्छी लगे जो तरीक का असान लगे उसी तरीके से बना लेना अब ये ऐसे लपेट के भी बना सकते हैं अब दो फंदे सिद्धे फिर जाड़ी बना के दो का एक ऐसे भी बना लो अब एक उल्टा रेक सिद्धा दो का एक फिर अपनी तरफ दगा करके ये जाड़ी ऐसे भी बना सकते हैं फिर एक फंदा और बना दिया फिर जाड़ी ये दो का एक साथ में गटा दिया और साथ में बटा दिया अब आगी चटी सलाई उल्टी सलाई अब चटी सलाई में हम सारे फंदे ऐसे उल्टे बनातेंगे चटी सलाई का ये डिजान है और चटी सलाई का ये डिजान है और चटी फंदे का है एक जाली निच्चे बना दि दो जाली उपर बना दि अब देखो एक जाली निच्चे है और दो जाली उपर है अब ये चटी सलाई बार बार बनाएंगे तो ऐसा डिजान बनेगा पहली सलाई से फिर शुरू करेंगे